बारा जड़ी पूटियों से बना रेक्स प्रेंट डॉनिक खाएं खुद भी खाईए और पूरे परिवार को खिलाइए स्मार्ट लोगों की चोईस रेक्स प्रेंट डॉनिक आज हमारे साथ बात करने के लिए एक बहुत एहम शक्सियत मौजूद हैं आल इंडिया मुस्लिम परसलिला बोर्ट के स्पोक परसन भी हैं और काफी इस्लामिक स्कॉलर भी हैं काफी मशूर सक्सियत हैं हमारे साथ मौला सज्जाद नौमानी साथ मौजूद हैं जिन से हम बात करेंगे तीन तलाक का मामला लेकर जिस तरह से अब राज्जे सवा में ये कोशिश की जा रही है कि उसको पास किया जाए जिस तरह से पर्धान मंत्री ने अभी मन की बात मैं कहा था कि राज्जे सवा मैं अपोईशन उनका साथ दे तो उसके लिए आप किस तरह का लाह अमल त्यार कर रहे हैं देखिए अपोईशन लीडर से तकरीबन सब से हमारी सलसल बाची जा रही है और अभी तक तो सब की तरफ से यही यकीन दियानी है हमने उनके सामने जो स्टेंड रखा है वो यह है कि हम एज इट इस बिल को अपोज नहीं कर रहे हम इसमें जो लेकुनाज और फ्लाज हैं उनको उनका अमिन्मेंट चाहते हैं correction चाहते हैं तो सब ने इस stand को appreciate किया है और वादा किया है कि वो यही बात राजसभा में पूरी ताकत के साथ उठाएंगे हमने उनसे यह कहा है कि आप इसको सिलिक कमेटी में भिजवाईए क्योंकि सिलिक कमेटी में टाइम मिलता है और उस में concern groups हैं उनको उसमें बात कहने का मौका दिया जाए ला तो जो जल्बादी इस बिल के राफ करने में और इसके टेबल करने में और इसके पास कराने में हकुमत ने की है उससे उसकी बनियती आरम आशकारा हो गई यह सब के सामने आ गई और इतने नाजक मसाइल में इतनी जल्बादी करना यह तो बहुत बड़ी गलती है डिमोक्रिटिक वसूरों को उन्होंने बिल्कुल नजरन्दास किया है तो हमें उमीद है कि इस पूरे मामले को लेकर जिस तरह से जो हमेशा मुस्लिम पैसलिल्लाबोड के उपर इल्जामात लगाता है खास तोर से ये बात कही जा रही है कि autor ने अपना माकफ अदालत में सही तरह से history नहीं रगखा और उसको लेकर कि तरह कि बात अगह जाती है के कही हदीस में नहीं है इस तरह की चीज़ें तो पहले ही अगर इस चीज़ को मान लिया गया होता मुस्लिप असलिल्लाबोट के जरीए तो उस पर क्या गया है तीकि जहां तक यह बात है कि मुस्लिप असलिल्लाबोट के बारे में इस तरह की बातें कही जाती है तो यह बात का कहना यह तो बात होती है आप गोड़ तो कीजिए कि मुल्क की तारीख में पहली मरतबा सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ये जज्जमेंट आया है कि ट्रिपल तलाक को छोड़ कर पूरा मुस्लिम परसनल लौ ये अंडर ट्वाइव सेक्शन ट्वाइव के अंडर में प्रोटेक्टेड है औ लोग इसको लेंजरान दास कर लें ये पूरी मुल्क की तारीख में सुप्रिम कोर्ट के तो बीसों जज्जमेंट्स पहले से मौज cigar मोझे हैं हाई कोर्स के जज्जमेंट्स पचासों मौजब हैं ये पहली बार हुआ है कि सुप्रिम कोर्ट ने ये माना है और ये वो नही कोर्ट से उसकी फाइव जिजबेंच से ये मनवा लिया मिजरिटी जग्मेंट है कि ये मैनिर्टी जग्मेंट नहीं है कि आप मुस्लिम पसनला को टच नहीं कर सकते हैं रह गए टिपल तलाक का मसला टिपल तलाक के बारे में तो स्प्रिम कोर्ट बहुत पहले से एक एक एपना एक वीव बना चुका है शमी मारा के केस में दानिया लतीफी के केस में आसाम हाई को Diesel ने कश्मीर के जीव जिस्टिस ने औपिर स्प्रिम कोर्ट ने कितने फैस्दिश बारे में पहले हुदे चुका है То उसके पुराने एक स्टेंड को बदलवाना, ये कोई हसान काम नहीं था, ये बलकि एक चला से नामम्किन सा काम था, और उसमें भी आप ये सोचिए, कि उसमें भी जो एक माजनर्टी जज्जमेंट है, वो तो उसको भी प्रोटेक्ट कर रहा है, वो तो टिबल तलाग को भी टशनी करना चाहता, चीव जसिस ने और जसिस हब्द नजीर ने अपमे जज्जमेंट में यही कहा है, कि टिबल तलाग भी इसलाम का एक एसेंशल पार्ट है, और हम इसमें भी कुछ भी मदाफलत नहीं करेंगे, अलबता उन्हों ये कहा है, कि हम पार्लिमेंट से कहते हैं, कि वो से सरकार ने एकदम आनन फानन में ये फैसले लिया और जिस तरह कि जो ड्राफ किया गया है, जो उसका नाम रखा गया है, उसको भी लेकर रहतराज है, जैसे सुप्रीम कोर्ट में गोवर्मेंट ने अटॉनी जेनरल्स की जबान से ये बात कहरवाई थी, ये बात अन रिक के बारे में रिक्वेस्ट कर रहे हैं, कि आ चाहर हमारा जो स्टेंड है, वो यह है, जो तलाक की दूसरी रिक्समें है, तलाक रहसन और तलाक अहसन, वह सब भी बहन होने चाही है। लेकिं हम इस वक्त आप ardर टी इस ले नहीं है जैकि हम कर शुरू में पाबंदी लगा र हम चैलेंज करेंगे तलाक हैसन को भी और तलाक हैसन को भी अब ये तो स्टेंड साफ हो गया कि इंटायर इंसिटूशन अफ तलाक को अबॉलिश करना चाहती है होकुमत जब सुप्रीम कोट ने इसको कह दिया कि ये तो आप टशी नहीं कर सकते ट्रिपल तलाक के अरावा किस के खिलाफ इन्हों ने एक के दरशल ये बिल डाफ किया है तो हमारा यही कहना है कि ये बिल सुप्रीम कोट के बी जज्जमन के खिलाफ है कैंसल RICH जिसी के खिलाफ है औरतों के हुकूक के खिलाफ हैं बच्चों के खिलाफ है managing जिस तरह के मीडिया की अगर बात करें प्छल वो जब अजवाद का सामना वाया और उसके अलावा अभी जिस तरह से पद्मावती का मामला चल लाया था लेकिन जब उससे नहीं बढ़ गए तो दुबारा से एक नया शोचा छोड़ दिया गया कि मुस्लिम औरत इमामत क्यों नहीं कर सकते यह जो वादे इन्हों ने किये थे ना दो हजार चोड़ा के एलेक्शन से पहले यूथ को दो करोर जाब देंगे हर साल पंदरा लाक रुपए हर एक काउट में आएंगे किसानों को यह मिलेगा यह मिलेगा इसमें से एक भी तवादा पूरा नहीं हुआ उल्टा हुआ कि जा साल में सिर्फ छे लाक नए जाब क्रियेट किये गए हैं जो मजाख है इंडिया जैसे बड़े मुलक के लिए किसानों की खुदकुशी का हाला आपको बाता है क्या हो रहा है महिलाओं को साथ क्या दुद्दशा बन रही है रेप के वाकियाद कितने बढ़ रहे हैं क्राइ याद आ जाता है जो रेयरिस्ट अद रेयर वाकिया है मुस्लिम कम्यूनिटी में वो इनको याद आ जाता है ये एक तमाशा है पुलिकल इनको अगर मुस्लिम औरत से हमदर्दी होती तो नजीब की मा भी तो औरत है जुनेद की मा भी तो औरत है फिर अखलाक की बीवी और मार रहें और बच्चों को बेर्टीम और और अलतों को भीवा कर रहें यह मजाख है और मैं उम्मीद करता हूं कि भारत के आवाम सिर्फ ममाद नहीं भारत के आवाम अब इसको रिजिक्ट करेंगे बहुत हो गया तो मुसलमानों के अगर के जाए, Marcel girugani को किस तरह से खिरनिती अपनानी चाहिे? خास तर से अगर मसलिम लीड़र्शीप के बात करें तो वो कहीं न कहीं न दारत है? देखे, मसल्मानों को यह चाहिए, कि वह इन हालाओं के सुधारने की अकेले कोई कोई कोशिश न करें क्योंकि मसले को हिंदू-मस्लिम नहीं बनने जेना चाहिए और ये मसला मसला मुलका हिंदू-मस्लिम है भी नहीं ये तो एक मेजरिटी है जो बहुत ही बुरी तरह सफर कर रही है आप जरा S-C-S-T का हाल दे केए आदिवासीयों का हाल दे केए आप सिखों का हाल दे केए आप लिंगाइद का हाल दे केए तो ये पूरी काव्म जो एक जबरदस मेजरिटी ऑल्मस्स सेवники पर्संट लोग है जो बहुत ज़ाज़ा परिशान है किसान चाहे वो किसी भी कास्ट औक्रीड का हो परिशान है मजदूर परिशान है तो इन सब को साथ लेकर एक कामन इशूस पर मुलक के अंदर एक सियासी तबदीली लाने की कोशिश होनी चाहिए और ये कोशिश हो रही है मीडिया उसको हालाइट नहीं करता इसलिए उसके बारे में आमतर पर लोगों को खबरें नहीं होती लेकिन जमीन से जुड़े हुए लोग जो ग्रास रूट लेवल पर काम हो रहा है जो उसको जानते हैं वो बहुत पुरूमीद है कि बहुत जल्द मुलक में तबदीली आई मुलाना अभी आपने मीडिया का जिकर किया मीडिया को लेकर समय समय पर ये वाक्त आती रहती है खास्तोर से मुसलिमों के जरीए कि मुसल्मानों का अपना कोई मीडिया हाउस नहीं है वो एक बहुत वक्त की जरूरत है काफी पैसा खर्च किया जाता है करोड़ो रुपा प्रोगामस पर जो मुस्लिम के प्रोगामस होते हैं कौनफरंसे होती हैं बड़ी बड़ी लेकिन इस तरह का कोई भी कदम मुसल्मानों के जरीए नहीं उठाया जा रहा जिसकी वज़ा से मुसल्मानों की आवाज खासतोर से के ब्रादराने बतन की बात करें उन तक अपना मैसेज नहीं पहुँच पार रहा है बिलकुल ठीक कह रहे हैं आप बिलकुल ये बात इस कमी को दूर होना चाहिए और मैसे बितना ही इस वक्त बता सकता हूँ कि इस बारे में बहुत सीरियस इस वक्त काम चलना है कास गंच को लेकर बात करेंगे जिस तरह से कास गंच को लेकर कल कुछ बयानात राज्यसभा में आए खासतोर समाजवादी लीडर के उन्हों ने ये कहा कि पूरी तरह से निशान दही हो गई है किसकी गोली से चंदन मना लेकिन उसके बावजूद मुसल्मानों को परिशान किया जा रहा है सिर्फ मुसल्मानों गिरफतार किया जा रहा है कुछ वीडियो ऐसी आई है जिसमें दर्वादा तोड़ते हुए ताला तोड़ते हुए पुलिस वाले अंदर गुस रहे हैं और उनको घसीटते हुए ला रहे हैं खासतोर से नौजवानों को जो उस वक्त वहाँ पर मौजूद भी नहीं थे जी हाँ ये तो बिलकल पूरे मुलक के सामने हैं और इस मसले को हम समझते हैं कि हीमन राइट्स को भी नोटिस लेना चाहिए और पूरी पार्लिमेंट को इस बारे में एक आवाज होकर इसके बारे में डिमान करना चाहिए कि हाई लेवल इमक्राइई बिठा जाए यूपी ग अपना रूल प्ले करेंगी या केड़ी समाजवादी पार्टी को इस बारे में तनहा जिम्मदारी डाल दी जाए ये भी कोई सही बात नहीं है हम उम्मीद करते हैं कांग्रेस से खास्तों पर अपील करते हैं और दूसरी और तमाम पार्टियों से कि वो इस से इसले में एक common structure बाए जब जब जबट्शन का यलान होता है ये इल्शन ओए हम ऑबड़ करें लोग सभा की तो कहा जा सकता है कि आफ़ी तरह से अलक्षन मौड में भारत आ गया है और काफी नताइज भी देखने में आ रहे हैं जो सत्तधारी पार्टी है उसके खिलाफ नताइज आ रहे हैं अभी जो अलक्शन हुए है जिमनी इंतखाबात तो ऐसे में खासतोर से उत्तर पर्देश की अगर हम बात करते हैं उत्तर पर्देश में मुसल्मान काफी डरा हुआ है खासतोर से कासगंच से जो लोग आए हैं कल भी काफी लोग थे मेरी उन से बात हुई है लोग डरे हुए हैं घर छोड़ करके चले गए हैं तो ऐसे में क् से पहले तो मसलिम अवाम से तमाम मजलूम लोगों से बहुत हमदर्दी के इजहार के साथ दिली दुक के इजहार के साथ ये अपील करता हूं कि ये हालात कोवमों पर आते हैं ये कोई नई बात नहीं है बहुत हिम्मत से काम लें हरकिस घर ने छोड़ें और वो फौरी तौर पर उसहे में जो गनूनी रास्तें हैं वो इस अपटियार करें और जो सियासी पार्ट यां और एंजियोस हैं उनसे अपील करता हूं कि वो लोगों की मदद करें एफईाल के लिखवाने में और जो भी लीगर प्रॉसेस इसको इखियार करने में और उनeren लों को प्रोडिक्शन देने और दिलवाने में हर neighboring eens इस हिसले में किसी डर्र और बहें से काम दिया जाया हिम्ब्स से काम लिया जाए यही जल्म जो हैं यही हालात इही सबब बन जाते हैं मजरूमों को एकटा होने के और जालिमों के कैफिर किल्दार ते पहुँशने कास गुंज में भी कुछ लोग ऐसे हैं जो गहर मुस्लिम हैं जो उस वक्त घटना इस तल पर मौजूद थे उनके भी बयानात आ रहे हैं किस तरह से मौव आया हातों में हत्यार लिये हुए थे और अचानक हमला किया गया और डराने की कोशिश की गई नारे पन के साथ हो रहा है और मुल्क को एक सिविल वार की तरफ ढगेला जा रहा है बात तो यहां तक है इसलिए कि इसके सिवा कोई रास्ता नहीं है उनके सामने इलेक्शन जीतने का मसला सारा खेल और आप में तो दो हजार उन्निस का लफज बोला अब तो बदल दीजए अब दो लेटिस नतीजे आएं अब देखे राजस्तान के मगरिबी बंगाल के तो वावाम का मूट तो बता रहे हैं वो तो इनको इस तरह की फिजा इनके लिए एक सियासी मजबूरी है इसके बगहर इनको सर्वाइव करना मुम्किन नहीं है तो इसके लिए क्या आप लोग भ बहुत वाज़िए तक मैं कहा दूँ कि मुस्लिम पसिनल्ला बोर्ट का अपना एक बहुत महदूद दारेकार है वो इलेक्टोरल पॉलिक्स में कोई हिस्सा कभी नहीं लेता ले सकता नहीं उसका कॉंस्लिशनस को इलाव नहीं करता उसके सामने सिर्फ दो काम है इसके जिम लेकिन जहां तक ये स्यासी सूल्च अहाल के तावलू के यह मुस्लिम पसिनला बोर्ट तो मुksiलिफ जमातों का मजमूँआ है तो मुक्तलिफ जमाते अपने अतने लेवल पर ये काम कर रही हैं और मुझे लगता है कि यह जो हाला है इसके तقादे से वो अपने काम के बढ़ाएंगे. एक आखरी सवाल, बोट को लेकर खास्तों से अगर बीजेपी की बात करें, तो उनका ये कहना है, कि बोट की कोई कानूनी हैसियत नहीं है, वो एक NGO है. कानूनी हैसियत के लिए क्या की जा जाता है? मुलक का शेहरी होना ये कुछ कम कानोनी हैसिएत है, इस कानसिलूशन के मताबक तो मुलक का हर शेहरी, एक बिलकुल बेपरा लिखा किसान भी, वो मुलक के इशूस पर बोल सकता है, अपनी राएज दे सकता है, असर्ड कर सकता है, तो जिमोक्रेसी, डिमोक्राटिक कांसिल्विशन ने हमको सौ फीसाथ तानूनी हैसियत दी हुई है हमको बीजेपी से किसी सर्टफिकर की दरूबत दी शुक्रिया यह थे मुला सज्जाद नुर्मानी साहब जो तफसील से गुफ्तकू कर रहे थे बास्टर से तर्फबर तलाफपर और अब जिस तरह से परलिमेंट में कोशिश की जा रही है बिल को पास कराने की, उसको लेकर किस तरह का लाहे讲 मल तैयार किया है? यह साहफ किया? उसके साथ ही جो मुलक के हालात है। ऐसे म मुसल्मानों को किस इस तरह से बिरादराने वतन को साथ लेकर चलना है इन सब चीज़ों पर अपनी खास राय दी कैवर परसन सुमित के साथ दिल्ली से शकील अहमाद